अब देख रहे हैं अब देखने पर गयाम मुनीर मेमन के साथ पकस्तान में सियासत के मैदान में उतार चड़ाओ कोई नई बात नहीं लेकिन उतार चड़ाओ पकस्तान में इस वक्ष़ग जादा अहमित के حامل हो जाते हैं जब हुकमतों की गरने और संबलने की बात आ जाती है जी हाँ इसको हम तथकरा कर रहे हैं कराची में होने वाली एक एहम मुलाकात के हावाले से बिलावल हाउस में होने वाली ये मुलाकात ये की तोर पर हर लिहास से बहुत जादा अहमित की हामिल रही इस मुलाकात में जो कहा जा रहा है वो यह है कि इसमे नासिफ कराची के बलगे वफाक से जुड़े मामलाथ के उपर भी काफी ज़दा गुफतुग हुई इसके हवाल से काफी ज़दा तबादला क्या हुआ हुआ इस नासिफ उपर 500 के जो मतालबात आई जी जो अटार जा सके और भी किसी भी इसके है कोई मतहदा कॉम्मिमेंट का इसमें क्या कहना है? क्योंकि मुतायदा कौम मुमेंट के अगर बात की जाए तो इस वोक एक ट्रांजिशन फेज भी नज़र आता है तीनों जो मुक्तलिफ धड़े हैं मुतायदा कौम मुमेंट के वो भी आहिस्ता आहिस्ता साथ चुड़ते नज़र आ रहे हैं यहां पर जो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स है वो भी अपने उरूज पर नज़र आती इसे वाल से हम गुफ्तू करेंगे जनाब खालिफ सुल्तान साम से मुतैदा कौम के सीनेर रहन Joint से जानने की कोज्श्च करेंगे कि इस मुलाकाथ का अंदूरू होता है ढें देखें, ब्रेक्ट्रू तो जब होगा, जब MQM के जाहिल मतालवात बंदूरोंगे, आपको पता है के नौ महीने पहले जब PDM और People's Party की साथ MQM मौाइदा हुआ था, उसमें पूरे पाकिस्तान की सियासी ताकते जो थी, उन्होंने थार जमात की जो दुमाइन की थी, चार जो हमारे भाई हैं, दनीवीनर, उनके दर्मियानी माइदा था, राइदा पाइटी सारवादोनों की, वहां के चैर्मेन थे, पीपस पाइटी के हवाई यहां कहीं है कर रहा है, के हैसिया से, और शबाद शरीय साथ, पंजाब से, फद्ल रिमाद साथ, सुबत सदत से, या और उस पे पीपस पार्टी मसलसल चाल मटों से काम ले रही है, और आमकियम मसलसल इसे वाजुशा रही है, हर सथा पे, मीडिया के जरीए भी, वहम इस्दिमारत के जरीए भी, और इस तरहा इसमली में भी अवाद रही है, तो खाली सब क्या वज़ा लग रही है, क्यों प और नेतों की ना होने की वज़ा क्या है जो जो सियासी जमातों में मौाइदा होता है किसी में मौाइदा होता है तो वो उसको इसलिए किया जाता है कि उस पे अमल किया जाए ना कि वगजारने के लिए कैसी पॉर्ट स्कॉर करने के लिए तो ये मुसलसल प्रीबर्स पार्टी कर ये नदर आया हमें कि वो वक्त गुजार रही है कि तरह ऐसा वक्त आ जाया कि माइद हुआ उसके लिए अमली तोर पे उस पे अमल करना जो है वो गुम किना रहा है तो खालिक साब ये जरा समझाएं कि खालिक मंगूल सिद्धिकी साब ने इस हवाले से एक प्रेस कांफेंस भी किये और उन्होंने बड़ा सक्ट चांस लिया और उन्होंने बाकाइदा तोर पे वफा की हुकूमत को भी तंबी की कि अगर उनके मतालबात ना तसलीम किये गए तो फिर वो कोई बड़ा फैसला करने के लिया से सोच सकते हैं तो क्या मताहदा कौमिम्मेंट ने इस वक्ती सोच पाई जाती है कि अगर इस वक्त कोई जो मतालबात हैं अगर वो पूरे नहीं होते तो मताहदा कौमिम्मेंट आने वाले दिनों में कोई बड़ा फैसला ले सकती है वफा के लिया से? लेकर हमने पाकिस्तान की बगा के लिये, पाकिस्ताम में जमेर्य की बगा के लिए और जो एक बहुत बगा क्राइशिस पाकिस्तान में इस वर सियासी और मौशी तोर पर सर उठाये खड़ाता हो उससे पाकिस्तान को बचाने के लिए हम अदर माके बढ़ाया और हमें अंजादे हैं कि यह सब तकलीफे हो सकती है और पीपर्स पार्टी के अवाई साथ जो हमेशा रवाई यह रहा है दोकता है वो फिर हमें इसका सामना करना किस्तंके शेरी हिराफ Meg volont线 वाई मौनादा जमाद में पाकिस्तान थो Эथ मिए आप वाई ना बजास पाकिस्तान चाहरे है और आप न Alabden पाकिस्तान के उससे जो हमेशा में मित्राइँ कर्शाइनें कि व Keysak dot made कर दोकь नहीं कि और तो उसको जाई श्रुदाने है जाता बात है यह हमें समरे में नहीं आ रहा है और मैं जी यह समझाने हैं खाले सब यह जो मुलाकात हुई और अभी भी बैक डूर राप्ते जारी हैं मुझे दर यह समझाएं कि वफाक का करदा तो यकीन तौर पर इसमें एक एहम होगा क्योंकि शहबाश शेरिश साब उस त दिश्रा ख्राय की निगरानी भी कर रहा ता या किन ध्यानी भी दिलाएज तक 5 पार्टी के अियुक्त-वजोप लएक रस्कड़ा नहां का मुझे रही है हैаз किवरंडर के आ साई। पर पीपल्स पार्टी इतनी जाते खंवर्टेम नहीं हारी है हमारे लिए गवरनर एड़िस्ट्रेटर यह इस फानवी चीज़ थी भूनियादी चीज़ थी अब अब तक किसी चीज़ पर आमल जरा मत दो थीवा पाकिस्तान जो पर जो बलध्याती ह्वाले से उर हम Запास्तूर पर पाकिस्तान जो को यह थीज़ादी इतना जाए लिए प्राटी अधारों को यह इतना जाने ताहरे श्प्रिम कोर्ट ने हमारी पर्टिशन पर पे ज़ए प्रवर्ड शीं फेसले दिया पाकितान में उसाथ के 141 एक एते हैं और उने बहुत डिटेल थी इदारे तब लिखे के टॉन को इदारे डिवाल्व का लव इस्टेमाल किया पीपल्स पार्टी ने से जब हमारा मुइदा हुआ तो जड़तारी साथ ने हो जाव गुटो साथ रिकार आप सौफी को इसे अमल करेंगे बिलकुसे तो आपका गिला दरहसल पीपल्स पार्टी से ना वफाक से नहीं है नहीं हमसे हमें दोनों से है क्योंकि वह गार्टी से ने जब कोई यह वुटसल्नमा उस्कूल है को इसलाम के पुरान के साथ आपके तरह है कि अगर कोई जो जिससे मौहिदा किया जाता है वह फरीक अगर अपना मौहिदा पूरा नहीं करा तो जो उसके गरेंटर्टर्स हो होतے हैं वह ताबन रहते हैं उस माईद वो पूरा करने के थैरें गौते हमें इसलिमा उसुले हो जियांची का भी और अल्लह का हुँम भी से तरह हैं अगर विल्द्रियों से था. इन्तिकाबात हो जाते हैं और बल्दियाति निजाम तश्किल पाया जाता है तो मुतहदा कौम फिर क्या कर रही होगी क्योंकि आपने तो जिस वजा से इस हुकूमत का साथ दिया था जो आपके मौाइदे के असल रूथ ही अगर वही पूरी नहीं हुई तो आप फिर भी इस सब्सक्राइब के लिए पाकिस्ताइब के लिए लिए किया था और हमने बड़े खुर्बानी देते हैं नहीं आ रहे हैं और वह एक ऐसी पार्टी जिसका मैंडेट तब तब तस्लिपी करते हैं जवाई दौपर लगे हम इसको उसको मस्नूरी तरीके से हराने के लिए कोश चारों सब्सक्राइब की हैं यह नहीं का आज हम शोर्वाज़ के होगा खाले साब यह बताएं आगे क्या होता हुआ नजर आ रहा हैं यह बहुत आहम है बहुत अहम है बद्धिया के लेवी और अवाम की लेवी के सुप्रीम कौर्ड ऑफ पाकिस्तार में जब हम गए हलका तो सुप्रीम कौड ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आप सुफिशन्ट जो इदारे हैं जो पुतालिय का इदारे हैं उनके पास जाएं तो हम वापर उनकी हिदेयात के ओपर यहां पे सुप्रीम कौड के पास आए क्योंकि उसके फिद्याया सा चाहिन चलने का और रिलेशन कमिशन अस पाहिस्तान के उसके वह इस्तियास हा कि अनकबंदिया स्रणों करने का उसके जायदा लिए प्रम कोड के खना वर्दी कर रही है और प्रम कोड़ने के निया जाकर मामिला प्राइकर लिए थे लिए उसके खानूनी दुल्ब में अवल करने से जा एक दिन में कानून साजी हो सकती जैसा इस्लामबार्द में होई ताकि हुकुमत ने वहसूस किया कि अश्लाइबाद में अबादी के लिया से हलके करें या वहाँ पर गलत हलके बनाएंगे तो वहाँ उन्होंने एक हलके से छपिल हलके कर दिए तो हलके बाद हैं ठीक हो गया खाल साब आपका मौकफ आगे और रिकीन तरहा है ठीक हो गया खाली साब आपका मौकफ आगए यकीन तौर पर बड़ा है मसला है कि कराची जिसे बड़े शहर में इस वक्त बलद्याती निखा बात अपने सर पर नजर आते हैं आखी जो आपका सवाल था मैं आपको उसका जोर्ब देने का रहा हूँ जी जी दे दे दें तौर माइंड ओका उनसे राइ ले रहा है और हो सकता है हम एक दो दिन में अपना जर्वर का इजलाद भुला के भी उसे रायो होगा है के इसमें क्या मुमक्ना आते हैं क्या इलेक्शन का बॉयकॉट है या हुकूमत का बॉयकॉट है कोश भी हो सकता है हम जब ओद से दबा हुआ था है वे वोकूमत छोड़ दे उससे हम अपने मौकफ शहट गए सभी होगे खाली सब आपका मौकफ आगे यकीन तोर पर बड़ा है मसला है कि इस वक्त जो मुव्मेंट के हवाले से जो मामला चलने जो उनके मुतालबात हैं इस हवाल से मुलाकाते हो रही हैं सामने नहीं आरी जिसमें यह कहा जा सके कि जो इस वक्त मामला थैं वो बहतरी के तरह जा रहे हैं इसके उपने मजीब भी गुफ़त करेंगे आने में सेग्मेंट में प्रग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं ब्रेक के बाद हज़र हो कें अब देख रहे हैं दे डेली शोव पुनीर मेमन